और ये है ताज महल की खुपसूरती हलो फ्रेंड्स, वेलकम वन्स अगेन आज की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है और हम आप सब का शुक्रिया करना चाहेंगे आपने हमारी पिशली वीडियो को लखनव की सभी वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया और इसी तरह प्यार देते रहिए और आपके कमेंट से हमें बहुत सारा प्रोच सहान मिलता उसके लिए आप सब का बहुत तहे दिल से शुक्रिया है आज हम UP के एक नए शहर को कवर करने आ गए हैं हमने अपनी ट्रावल जन्नी की शुरुवात कर दिया है और एक न्यू शहर को आपके साथ कवर करेंगे जो कि अपनी तहजीब के लिए अपने कल्चर के लिए अपने हरिटेज के लिए जाना जाता है और यहाँ पे one of the seven wonders of the world भी है तो आप हमारी वीडियो से, हमारी बातों से आप समझ ही गए होंगे कि आज हम किस शहर में हैं तो आज हम आप पहुँचे हैं आगरा और आगे की इस वीडियो में आप आगरा के ताज महल को देखेंगे और हम पूरा कवर करेंगे कि यहाँ क्या खुशूरत है, आप कैसे आएं, किस समय पे आएं और सरी डीटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी साथ ही आने अले आले वीडियो में आपको आगरा की ही सभी सिरीज मिलेगी आने अले आगरा के इंदर जितने भी मॉनिमेंट्स हैं आप सभी इस वीडियो में आगे की स्रीज में देख पाएंगे आने अले इस वीडियो उटके हमने अपने ट्राइवल जड़नी की शुरुबात करी और हम पहुँच गए आगरा के ताजमहल आप सबसे भी रिक्वेस्ट करूँगा जितने भी फ्रेंड्स हमें देख रहे हैं जो भी आगरा ताजमहल विजिट करना चाहते हैं वो जब भी जाए तो कोशिश करें कि सुबा जल्दी पहुचे ताकि आप ताजमहल पे संदाइस का भी अनन ले सके और उस समय पे हैं तो आप पहले ही ओनलाइन टिकेट बुक कर ले ओनलाइन टिकेट बुकिंग की फेसिलिटी अवेलिबल है आप वहां पहुचके भी कर सकते हैं आपको क्यू आर कोट मिल जाएंगे आपको पांच परसंड का दिस्काउंट भी मिल जाएगा वेस्टन गेट से एंटर करने के बाद हमारे सामने ये खुबसूरत कोटरियां पड़ी और ये सभी कोटरियां जो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर ये उन लेबर्स की हैं जिन्होंने ताजमहल को बनाया लगबग 22 या 20 सालों में और लगबग 22,000 लेबर्स के द्व पहले एक और बहुत ही खुबसूरत दर्वाजा पड़ता है जिसे ग्रेट गेट या दर्वाजे ए रौजा भी बोलते हैं और ये बहुत ही खुबसूरत है इसके उपर बहुत सी अलग-अलग लैंग्विजिज में लिखा हुआ है तो मैं आप सभी को रिकमेंड करूँग जिसकी खुबसूरती को शब्दों में बया नहीं किया जा सकते ताजमहल 1653 में बन के कम्प्लीट हुआ है और यहाँ पर सोला गार्डन और तिरपन फाउंटेंस भी है और सबसे ज़्यादा शॉकिंग बात यह है जब हमारे गाइड ने हमें बताया कि ये सभी फाउंटें उस समय पे भी चला करते थे जब मोटर्स नहीं होती थे इसके बाद हम आगे बढ़ें और हमारे सामने पड़ा ये जलमहल जो की बहुत ही खुबसूरत बना हुआ है जिसका काम पानी को यमुना नदी से उपर लाना था आगे बढ़के ताजमहल के लेफ्ट में मॉस्क बन 2.5 थाउजन ट्रिलियन के लोज है और ये लगणी पानी को सोक के और मजबूत होती है आप सभी से माफी मांगना चाहूंगा कि हम आगे की ताजमहल के अंदर की वीडियो को शूट नहीं कर पाए यहां पे वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है इसलिए हम अंदर से आपक बार रिकमेंड करूंगा कि आप जब भी आते हैं तो जरूर से किसी गाइड को लेके आए गाइड के साथ आए ताकि यहां की ब्यूटी को यहां की हिस्ट्री को और डीटेल्स को आप अच्छे से समच सके कि हर एक जगा पे बहुत ही जादा कुप्चूरती है और जैसे कि कि आपके सामने दिख रहा होगा हर एक गॉल को हर एक जगा को रेड स्टोन पे कार्व करके बनाया गया है यह जितनी भी डिजाइन्स बनी है यह सब लाल पत्थर के उपर खोद के बनाई गई है कोई भी पेस्टिंग नहीं है और कहीं पेस्ट मार्बल का यूस किया गया ह कहीं पे मार्बल को कट करके पेस्ट किया गया ना जाने कैसे पर बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत है यहां की दिवालों पर डीटेलिंग्स बहुत ही ज़्यादा खुबसूरत है बहुत ही ज़्यादा शर्पनेस है जिसे आजकल की आधुनिक टेकनोलोजी के साथ बहुत से वरकर्स के साथ भी बनाना शायद मुश्किल और असंभो सा है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में आगरा की एक और नई जगा को कवर करेंगे तब तक क्लिए आप इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना ना भूले और चानल को जरू झाल